इस कड़ाके की ठंड में आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही सिंपल तरीके के बथुए के पराठे, जो ये बहुत ही झटपट बन जाएँगे और बहुत ही टेस्टी लगेंगे। और बथुए के पराठे गर्म भी होते हैं दोस्तों तो चलिए देख लेते हैं। और बच्चे नहीं खाते हैं तो बच्चे ऐसे खाएँगे।
आप सभी का एक बार फिर से स्वागत करती हूँ आपके अपने channel Renu the kitchen channel पे। तो अगर दोस्तों आप सभी को मेरी ये रेसिपी पसंद आए तो लाइक कीजिएगा और सब्सक्राइब कीजिएगा। तो चलिए देख लेते हैं ये रेसिपी।
तो यहाँ पे ले लिया है मैंने बथुआ। तो ये देखिए, ये बाज़ार में आपको काफ़ी आसानी से मिल जाएगा और ये बहुत ही फ़ायदेमंद होता है। ये सर्दियों में गर्माहट देता है, बहुत ही टेस्टी भी लगता है इसके पराठे अगर आप बनाएंगे। काफ़ी लोग मसालेदार इसके पराठे बनाते हैं, लेकिन आज मैं बहुत ही सिंपल तरीके से बना के दिखाऊंगी। तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, इनके पत्ते हैं ना, इनको निकाल लेंगे। तो ये सारे पत्तों को हम अलग-अलग कर लेंगे सारे बथुए के। तो यहाँ पे देखिए मैंने पत्तों को अलग कर लिया है। अब इनको मैंने अच्छे से वॉश कर लिया है। अब इन पत्तों को हम क्या करेंगे, ग्राइंड। तो यहाँ पे बहुत से लोग बॉईल करते हैं, लेकिन मैं यहाँ बॉईल नहीं कर रही हूँ। थोड़ा सा पानी ऐड कर दिया है इसमें मैंने और इसको हम करेंगे ग्राइंड। तो यहाँ हम रफली ग्राइंड कर लेंगे। तो वो हमने ग्राइंड कर लिया है। अब हम लेंगे एक परात और यहाँ लेंगे गेहूं का आटा। गेहूं का आटा लेने के बाद जो मैंने अपने बथुआ ग्राइंड किया था उसको इसमें ऐड करके ऐसे आटे को गूँथ लेंगे। तो यहाँ पे अगर आपको थोड़ा सा नमक ऐड करना है तो नमक ऐड कर सकते हैं, लेकिन यहाँ मैंने नमक ऐड नहीं कर रही हूँ। और अच्छे से आटे को गूँथ लेंगे और बहुत ही सिंपल तरीके से ये देखिए, इसकी आप रोटी भी बना सकते हैं। ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है कि आप इनका पराठे ही बनाएं, रोटी भी काफ़ी टेस्टी लगती हैं। जैसे आप रोज़ दे रहे हैं, बच्चों को खिला रहे हैं, तो आप रोटी भी बना सकते हैं। आटे को मैंने रख दिया था रेस्ट पे पाँच मिनट के लिए। अब पाँच मिनट हो चुके हैं तो हम बना लेते हैं पराठे। तो यहाँ पे इसको हम बेल लेंगे। पहले तो जैसे हम पूड़ी बेलते हैं, फिर उसमें हम लगाएंगे घी। तो यहाँ पे अंदर घी लगा लेंगे अच्छी तरीके से और कुछ ऐसे घी लगा के हम इसको ऐसे बंद कर देंगे और फिर इसमें सूखा आटा लगाएंगे और इसको हम बेल लेंगे। तो ये bathua ke paraathe काफ़ी टेस्टी लगते हैं। जैसे कि मैंने बताया आपको, रोटी भी बना सकते हैं इसकी। और सब्जी से डेली जैसे आप बना रहे हैं तो इसको डेली बनाइए और खाइए, काफ़ी फ़ायदेमंद होता है। तो यहाँ पे हमारा पराठा बनके रेडी हो चुका है। तो अब हमने यहाँ पे तवा भी रख दिया था गरम करने के लिए, तो तवा गरम हो चुका है। अब इस पे हम अपना पराठा डाल देंगे और देखिए एक साइड ये सिक गया है तो इसको पलट लेंगे। अब अच्छा सा घी डाल लेंगे इसमें बढ़िया सा, और फिर साइड से डाल के और ऊपर से डाल देंगे। साइड से क्या होता है, पराठे हमारे क्रिस्पी बनते हैं। तो देखिए कितने बढ़िया फूले फूले हमारे ये bathua ke paraathe बन रहे हैं।
इसको हम पलट लेते हैं तो बढ़िया सा क्रिस्पी होने तक ये बथुए के पराठे हम सेक लेते हैं। तो बहुत ही इजी तरीके से आज मैं आपके लिए ये बथुए के पराठे लाई हूँ। बहुत ही लोग तो मसालेदार बनाते हैं। तो ये देखिए, एक हमारा बथुए का पराठा सेक के रेडी हो गया है और दूसरा भी हम कुछ ऐसे ही सेक के रेडी कर लेंगे। घी डाल देंगे इस पर बहुत ही टेस्टी लगते हैं। आप अपने घर पे ज़रूर बनाइएगा। सुबह के टाइम बना रहे हैं या शाम के टाइम बना रहे हैं तो फटाफट बनाइए। ये देखिए, बढ़िया सा फूला फूला हमारा बथुए का पराठा बन के रेडी हो रहा है। तो यहाँ पे घी अच्छे से अप्लाई कर लेंगे। आप चाहें तो ऑयल से भी इसको सेक सकते हैं। तो यहाँ पे ये हमारा पराठा सिक के रेडी हो चुका है। तो इसको भी हम प्लेट में रखते हैं। तो गर्मा गर्म हमारे ये बथुए के पराठे बनके रेडी हो गए हैं और मैंने बनाई थी सब्ज़ी अपने घर पे बैगन आलू की, तो उससे मैं इस सब्ज़ी को सर्व करूँगी। बहुत ही टेस्टी लगते हैं, गर्मा गर्म खाइए और मुझे कमेंट करके ज़रूर बताना दोस्तों। बाय बाय, फिर मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में।